ये कहानी है Felicy की, जिसका ख्वाब है Ballerina dancer बनने का, और वो अपने ख्वाब को किसी भी कीमत पे पूरा करना चाहती है, पर कैसे उसके ना तो पेरेंट्स हैं और ना ही उसके पास पैसे हैं। वो एक orphanage में रहती है, जहाँ उसका एक दोस्त Victor भी है। Victor एक scientist बनना चाहता है। वो Felicy के बारे में भी बहुत अच्छे से जानता है कि Felicy को डांस कितना पसंद है, क्योंकि वो हर जगह डांस ही तो करती रहती थी। उसे यहाँ के लोग मना भी करते थे, लेकिन वो कभी अपने पैशन से पीछे नहीं हटी थी। एक दिन Victor Felicy से कहता है कि हम दोनों को यहाँ से भाग जाना चाहिए। Felicy को उसका आइडिया बहुत पसंद आता है और वो दोनों रात के अंधेरे में यहाँ से निकलने की तैयारी में ही होती हैं कि अचानक से उन्हें यहाँ का guard देख लेता है, जो इनके पीछे भी पड़ चुका था। पर ये दोनों उसके हाथ नहीं आते, बल्कि भागते हुए एक ट्रेन में चढ़ जाते हैं, जो सुबह होने पे इन्हें पेरिस ले आती है। ये दोनों यहाँ पे बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे। Victor science school जाना चाहता था तो Felicia dance school. इन्हीं के बारे में वो दोनों बातें ही कर रहे थे कि अचानक हम देखते हैं कि Victor का पाँव स्लिप होता है और वो नीचे जाकर एक बोट में गिर जाता है। बोट वहाँ से काफी दूर चली जाती है और ऐसे Felicy अकेली रह जाती है। चलते हुए अब उसे दिखाई देता है एक dance school, जहाँ पे एक Ballerina dancer बहुत अच्छे से डांस कर रही थी। उसे देखने के चक्कर में Felicy उस स्कूल के अंदर चली जाती है, जिसे देख लेते हैं स्कूल के guard, और वो उसे यहाँ से बाहर निकालने ही वाले थे, लेकिन तभी यहाँ पर काम करने वाली एक लेडी Felicy को पकड़ लेती हैं। अब Felicy जब से इस लेडी के साथ थी तब से इसका दिमाग खा रही थी। कभी तो डांस के बारे में कुछ सवाल करने लग जाती थी तो कभी अपने बारे में बताने बैठ जाती थी। वो उसे बताती है कि मैं एक orphan हूँ, यानी यतीम हूँ, मेरे पेरेंट्स नहीं है और मैं orphanage से भाग कर यहाँ पर आई हूँ ताकि मैं एक Ballerina dancer बन सकूँ। Felicy ये भी बताती है कि मेरा दोस्त भी मेरे साथ आया था, पर वो अब मुझसे बिछड़ गया और मैं इस नए शहर में बिल्कुल अकेली हूँ। अभी वो यही बात कर रहे थे कि यहाँ पे इस लड़की की ऑनर भी आ जाती है। हमें पता चलता है कि उसका एक रेस्टोरेंट है और वो बहुत ही ज्यादा मगरूर है। वो काम करने वाली लेडी के ऊपर बेफजूल ही गुस्सा कर रही थी, जिसके बाद वो काम करने वाली लेडी वापस Felicy के पास आती है। Felicy दोबारा उससे बात करना शुरू करती है और कहती है कि प्लीज आप मुझे अपने पास रख लें, मैं आपके सारे कामों में आपकी मदद किया करूंगी। ऐसे वो औरत Felicy को साथ रखने में मान जाती है और हम देखते हैं कि Felicy अब उसके साथ सारे कामों में उसकी मदद करती है। जिस घर में Felicy आजकल काम कर रही है उसी घर में एक लड़की Ballerina डांस की प्रैक्टिस करती है। ये hotel owner की ही बेटी है जिसके घर पर Felicy और वो दूसरी औरत काम किया करते थे। जब Felicy उसे चुपके से देख रही थी तो गलती से एक बहुत बड़ा सा वॉज Felicy से गिरने वाला था। उसे कैच करने के चक्कर में Felicy गलती से उस लड़की के रूम के अंदर चली जाती है। ये लड़की बहुत ही मगरूर थी। वो Felicy को बहुत डांटती है कि बगैर नॉक किए तुम मेरे कमरे में आ कैसे गई। Felicy इस बात पे ज्यादा ध्यान नहीं देती और उसे कहती है कि तुम ज्यादा अच्छा Ballerina डांस नहीं कर रही। मैं जब पेरिस आई थी तो मैंने एक Ballerina dancer को डांस करते हुए देखा था स्टूडियो में, तुम वैसा डांस नहीं कर रही हो। इस बात का जवाब वो लड़की देती है कि अगले साल इसी दिन में मैं एक बहुत बड़ी डांसर बन जाऊंगी। वो Felicy को बताती है Ballerina studio के जो मालिक हैं वो Felicy की मॉम के रेस्टोरेंट के बहुत बड़े फ़ैन हैं और हमेशा वो वहीं से खाना खाती हैं। वही उसे Ballerina dance studio में प्रैक्टिस करने के लिए एक लेटर दिलवा देंगे, जहाँ प्रैक्टिस करके वो एक बहुत अच्छी और बहुत ही बड़ी डांसर बन जाएगी। सारी बातें सुनकर Felicy उसे बताती है कि मैं भी Ballerina dancer बनना ही चाहती हूँ और इसीलिए इतनी दूर से भाग कर यहाँ आई हूँ। वो उसे अपना music बॉक्स भी दिखाती है, लेकिन ये दूसरी लड़की उसकी सारी बातों का मजाक उड़ाते हुए उसका music बॉक्स तक तोड़ देती है। Felicy इस सबसे काफी दुखी होती है। वो अब अपना music बॉक्स इकट्ठा कर ही रही होती है कि तभी यहाँ पर एक पोस्टमैन आता है, वही लेटर लेकर जिसके बारे में वो लड़की बात कर रही थी। Felicy इस लेटर को खुद रख लेती है। उसे ये लेटर तो एक मौका लग रहा था और इसी लेटर को लेकर अब वो Ballerina studio पहुंच चुकी थी। यहाँ के मालिक Felicy को समझते हैं कि वो होटल ओनर की बेटी है और उसे कहते हैं कि तुम यहाँ पर सिर्फ इसीलिए हो क्योंकि तुम्हारे मॉम का बहुत ही अच्छा रेस्टोरेंट है। जिसके बाद Felicy को स्टूडियो के अंदर लेके जाया जाता है। उसे यहीं पे एक बहुत ही खूबसूरत ड्रेस भी दी गई थी। Felicy सबसे बहुत ज्यादा खुश थी, उसका तो ख्वाब जैसे पूरा होने जा रहा था। लेकिन अब यहाँ डांस क्लास में जाकर वो देखती है कि डांस टीचर उससे बहुत ज्यादा गुस्सा है, क्योंकि डांस टीचर को भी यही लगता है कि ये होटल ओनर की बेटी है और वो गुस्सा इसलिए है कि वो जानते हैं कि होटल ओनर की बेटी के पास कोई टैलेंट नहीं, वो पैसे की वजह से यहाँ आई है। इसी के साथ टीचर यहाँ पर सबको ये भी बताते हैं कि कल से ऑडिशन शुरू होंगे, जो भी जितना अच्छा परफॉर्म करेगा वो अगले राउंड के लिए क्वालिफाई होगा, यानी वही अगले राउंड में जाएगा और जो इस सब का विनर होगा उसे ओपरा में पेरिस की सबसे बड़ी Ballerina dancer के साथ परफॉर्म करने का मौका मिलेगा। यहाँ पे क्लास एंड हो जाती है और हमें दिखाया जाता है कि Felicy अकेले ही डांस की प्रैक्टिस कर रही थी कि तभी उसका दोस्त Victor भी यहाँ पहुंच जाता है, जो उसे बताता है कि वो पूरी रात पेरिस की गलियों में घूमता रहा, वो बहुत से लोगों से मिला, बहुत से शॉप्स में गया और आखिर एक scientist के पास उसको जॉब भी मिल गई है। ये सब सुनकर Felicy बहुत ज्यादा खुश होती है और उसे बताती है कि उसे भी Ballerina dance studio में डांस करने का मौका मिल गया है। वो Felicy से पूछता है कि तुम dance school तक पहुंची कैसे? Felicy उसे झूठ मूठ की काफी कहानियां सुनाती है, लेकिन Victor भी उसका दोस्त था, उसे अच्छी तरह जानता था, इसीलिए Felicy को अब सारा सच बताना पड़ा था कि वो किसी और के लेटर के जरिए dance school पहुंची। खैर अब Victor भी उसे अपनी इन्वेंशन दिखाता है। उसने अपने हाथों के अंदर एक ग्लाइडर बनाया था, उड़ने वाला ये ग्लाइडर तो बिल्कुल ठीक बना था, लेकिन शायद अभी उसे बैलेंस करना नहीं आता था, इसी वजह से वो एक टॉवर से टकरा जाता है, जिससे उतरने के चक्कर में वो फंस जाता है एक घोड़ा गाड़ी के साथ और इस मर्तबा दोबारा वो Felicy से दूर हो जाता है। Felicy को अब दिखाया जाता है दोबारा dance studio के अंदर, जहां उसे Odette दिखती है, यानी वही लेडी जिसके पास Felicy रहा करती थी। इसे देखकर Felicy घबरा जाती है। वो डर रही थी कि कहीं Odette को सारा सच ना पता चल जाए। उससे छुपते हुए वो एक रूम के अंदर चली जाती है, जहाँ पे एक लड़का Ballerina डांस कर रहा था। Felicy उससे बहुत इंप्रेस हुई थी। थोड़ी बहुत बात करने के बाद जब Felicy इस रूम से बाहर आ जाती है तो उसका सामना होता है आखिर को Audit से। Audit उसे यहाँ पे देखकर सब कुछ समझ गई थी और उससे काफी नाराज हो गई थी। उसे मनाने के लिए Felicy उसके घर आती है। उसे कहती है कि मेरा सपना है, मेरा जुनून है Ballerina डांस, अगर मैंने उसके लिए कुछ गलत भी कर लिया तो क्या हुआ, मैं इसके अलावा क्या भी कर सकती हूँ। Audit कुछ नहीं बोलती और यहाँ हमें पता चलता है कि Audit भी किसी टाइम पे Ballerina dancer थी पर उसके सपने पूरे ना हो सके। उसके पास अभी तक शूज भी थे। यही सब बातें चल रही होती हैं कि यहाँ पर Audit की ऑनर यानी होटल ऑनर आ जाती है, जो Felicy और Audit से पूछती है कि क्या उन्हें कोई लेटर मिला जो उनकी बेटी के लिए dance studio से आया हो। अब क्योंकि Audit Felicy से नाराज थी इसीलिए Felicy इस लेटर के बारे में ऑनर को बताने ही वाली थी, लेकिन तभी जल्दी से Audit बाहर आकर उसे सच्चाई छुपाने को कहती है, क्योंकि जो सपने उसके पूरे नहीं हुए वो चाहती थी कि Felicy के वो सपने पूरे हों। यहाँ पर अब Audit ये भी फैसला कर लेती है कि वो खुद Felicy को डांस की ट्रेनिंग देगी, यानी अब Felicy को भी मौका मिल गया था और अच्छे से डांस करने का। Felicy खूब मेहनत से अपनी सारी ट्रेनिंग पूरी करती है और अगले दिन स्कूल में बहुत अच्छा परफॉर्म करती है। ऐसे ही काफी दिन गुजर जाते हैं और हमें दिखाया जाता है कि उसका दोस्त Victor उसे डिनर पे ले जाना चाह रहा था। ये दोनों पहुंचते हैं होटल में जहां म्यूजिक बज रहा था। ये दोनों डांस करना शुरू करते हैं और यहाँ पे बहुत एंजॉय करते हैं। Felicy डांस में इतना मगन हो जाती है कि कभी वो टेबल पे चढ़ के डांस करती है तो कभी नीचे। Felicy के इस डांस को जहाँ यहाँ के लोग पसंद कर रहे थे, वहीं हम देखते हैं कि Felicy के डांस टीचर भी इसी होटल में आए हुए थे और उन्हें भी Felicy का डांस बहुत ही परफेक्ट लगता है। वो जैसे ही Felicy की तारीफ करते हैं तो Felicy का तो जैसे दिन बन गया था। अब Felicy और Victor बहुत खुशी से अपने घर को जाते हैं। खैर अब अगला दिन होता है और Felicy स्कूल पहुंचती है, लेकिन शायद आज उसकी किस्मत खराब है क्योंकि होटल ऑनर उसका झूठ पकड़ चुकी है। यहाँ होटल ऑनर अपनी बेटी के साथ आई हुई है और सभी को पता चल गया है कि Felicy होटल ऑनर के लेटर के ऊपर यहाँ पे पहुंची थी। यहाँ पर उसके डांस टीचर उसके ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा होते हैं उसके झूठ बोलने पर और उससे कहते हैं कि अगर तुम ऐसे ही झूठ बोलती रही तो तुम कहीं भी आगे नहीं बढ़ पाओगी। वो चाहते तो Felicy को यहाँ से निकाल भी सकते थे, पर Felicy एक बहुत अच्छी डांसर थी और ये चीज वो रात में देख ही चुके थे। दूसरी तरफ वो ये भी जानते थे कि होटल ओनर की बेटी में ज्यादा टैलेंट नहीं है, वो तो पैसे के बल पे यहाँ आई है। वो Felicy को एक मौका देना चाहते थे। उनके पास अब एक ही सीट थी। वो फैसला करते हैं कि इन दोनों लड़कियों के दरमियान में एक competition होगा, जो लड़की इस competition को जीतेगी वही इस ऑडिशन का हिस्सा रहेगी और उसे ही बड़े शो में परफॉर्म करने का मौका मिलेगा। यहाँ हम देखते हैं कि ऑडी ने अब Felicy की ट्रेनिंग्स को और भी ज्यादा सख्त कर दिया है। Felicy भी ज्यादा मेहनत कर रही है क्योंकि वो हर हाल में होटल ओनर की बेटी से जीतना चाहती है। इनके competition भी चल रही है और हम देखते हैं कि इस competition से एक और लड़की बाहर हो चुकी है। अब competition है सिर्फ और सिर्फ Felicy और होटल ओनर की बेटी के दरमियान, जो कि कुछ दिन बाद होना था। यहाँ होटल ओनर की बेटी Felicy को कुछ ऐसी बातें कहती है कि Felicy उससे बहुत ज्यादा उदास हो चुकी थी। उसका अब ट्रेनिंग में भी दिल नहीं लग रहा था। इसी दौरान यहाँ पर वो लड़का आता है जो कि Ballerina dancer था, जिसे Felicy पसंद भी करने लगी थी। वो Felicy को कहता है कि चलो रात को हम डिनर पे चलेंगे। मूड खराब होने की वजह से पहले पहले तो Felicy नहीं मानती, पर फिर उसके इसरार करने पे Felicy मान जाती है।
अब शाम में Victor भी Felicy के पास आता है और वो भी उससे डिनर के लिए पूछता है, लेकिन Felicy तो पहले ही किसी को डिनर के लिए हाँ बोल चुकी थी और फिलहाल उसका मूड भी बहुत खराब था। वो किसी से बात नहीं करना चाहती थी, इसीलिए वो बगैर कुछ कहे वहाँ से आगे बढ़ जाती है। Victor को लगता है कि उसने हाँ ही बोला होगा, इसीलिए वो डिनर की तैयारियां शुरू कर देता है। यहाँ Felicy जब Odette के घर पे होती है तो Odette उसे कहती है जल्दी से खाना खा लो और आराम करो, तुम्हें कल को बहुत सी प्रैक्टिस भी करनी है और अच्छा सा परफॉर्म भी करना है। Odette की ये बातें सुनकर Felicy उन्हीं के साथ काफी बुरे से पेश आती है और कहती है आप मेरी मॉम नहीं है, मुझ पे ऐसे हुक्म चलाना बंद करें। और ये सब कह के वो वहाँ से चली जाती है। अब यहाँ आके वो मिलती है अपने दोस्त से जिसके साथ उसने डिनर प्लान किया हुआ था, पर यहाँ पे भी वो एंजॉय नहीं कर पा रही थी। और इसी दौरान यहाँ पे आ जाता है Victor. Victor जब देखता है कि Felicy एक दूसरे लड़के के साथ है तो उसे बहुत जेलसी फील होती है और बातों ही बातों में अब इन दोनों लड़कों के दरमियान में लड़ाई भी शुरू हो जाती है। वो दूसरा लड़का Victor को बहुत बुरा भला कहता है। इन दोनों की लड़ाई देखकर Felicy का मूड और भी ज्यादा खराब हो जाता है और वो इन दोनों पर चिल्लाकर यहाँ से भाग जाती है। अब पूरी रात उसके जहन में यही चल रहा था कि उसने Odette से बदतमीजी कर ली, वो सो नहीं पाती और जब वो ठीक से सोई नहीं थी तो ऐसे सुबह उसकी आंख देर से खुलती है। वो डांस परफॉर्मेंस के लिए भी लेट हो जाती है और जब वहाँ पे पहुंचती है तो तब भी अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाती क्योंकि वो रिलैक्स ही नहीं थी। डांस टीचर उसे कई मौके देते हैं पर वो सारे मौके जाया कर चुकी थी। ऐसे में होटल ओनर की बेटी जीत जाती है और होटल ओनर जो पहले से ही Felicy पे बहुत गुस्सा थी वो उसे वापस उसी orphanage भेज देती है जहाँ से वो आई थी। साथ ही उन्होंने Odette को भी काम से निकाल दिया था। Felicy ने यहाँ पे आने पर भी अपनी प्रैक्टिस नहीं छोड़ी थी। वो बहुत जुनून से प्रैक्टिस करती है और जब उसे लगता है कि वो बहुत अच्छे से डांस के लिए तैयार हो गई है तो एक मर्तबा फिर वो यहाँ से भागने की कोशिश करती है और इस मर्तबा भी उसे गार्ड देख लेते हैं पर रोकते नहीं हैं। इस मर्तबा वो Felicy को पेरिस तक खुद लेकर आए थे क्योंकि वो बहुत अच्छे थे। Felicy उन्हें गले लगाकर आगे बढ़ जाती है। Felicy सबसे पहले आती है Odette के पास, उससे माफी मांगती है। हैरान कुन तौर पे Odette ने न सिर्फ उसे माफ कर दिया था, Odette तो उसके वापस आने पे खुश भी थी बहुत ज्यादा। इसके बाद वो जाती है Victor के पास। Victor उससे मिलना नहीं चाहता, लेकिन यहाँ Victor ने उसके लिए उसका म्यूजिक बॉक्स बिल्कुल ठीक कर दिया था। वो ये देखकर बहुत ज्यादा खुश होती है और वापस Odette के पास आ जाती है। अब वो Odette की मदद के लिए यहाँ स्टूडियो में काम कर रही थी कि इतने में आती है यहाँ होटल ओनर की बेटी जो यहाँ दोबारा उसका मजाक उड़ाती है और दोबारा से उसका म्यूजिक बॉक्स तोड़ने ही वाली होती है कि इस मर्तबा Felicy उसका हाथ पकड़ लेती है। इनकी यहाँ लड़ाई होना शुरू हो जाती है और यहाँ पर Felicy कहती है कि अगर तुम्हें मुझसे मुकाबला करना है तो तुम डांस का करो। डांस करते करते ये दोनों बहुत ज्यादा जुनून में आ गई थी। Felicy बहुत अच्छा डांस कर रही थी और ये देखकर दूसरी लड़की को जेलसी फील होती है, इसीलिए वो Felicy की चुटिया पकड़कर उसे पीछे खींच लेती है है लेकिन ये सब भी Felicy के जुनून को कम नहीं कर पाया था। डांस करते करते ही अब ये दोनों बाहर आ चुकी थी और यहाँ Felicy सीढ़ियों के ऊपर ऐसे डांस करते हुए अपने आप को बैलेंस करते हुए नीचे उतरती है कि सभी लोगों को पता चल जाता है कि असल टैलेंट होता क्या है। यानी अब सभी लोग Felicy के टैलेंट से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो चुके थे। यहाँ पर डांस टीचर भी थे। वो दोनों ही लड़कियों को अपने सामने खड़ा करते हैं और दोनों से ही पूछते हैं कि डांस करने के पीछे तुम्हारा पैशन क्या है। होटल ओनर की बेटी को तो यहाँ देने के लिए कोई जवाब नहीं आया था, जबकि Felicy कहती है डांस मेरी जिंदगी है, मेरी दुनिया है, मेरे अंदर बसा है डांस और मैं बहुत आगे जाना चाहती हूँ। ये सारी बातें सुनने के बाद अब डांस टीचर ये फैसला करते हैं कि जिस शो के लिए ये लोग इतनी प्रैक्टिस कर रहे थे, जिस शो के लिए ये सारे कंपटीशन हो रहे थे, उस शो में अब Felicy परफॉर्म करेगी, ना कि होटल ओनर की बेटी। होटल ओनर की बेटी को भी समझ आ गया था कि ये सब उसके लिए नहीं है, बल्कि इस सब की हकदार Felicy है। इस सबसे Felicy बहुत ज्यादा खुश थी और अब वो जाती है अपने दोस्त Victor के पास। वो उसे इनविटेशन देने के लिए आई थी कि वो उसका डांस जरूर देखने के लिए आए। इससे पहले कि वो कोई जवाब देता, यहाँ पे होटल ओनर पहुंच जाती है जो उससे बहुत ज्यादा गुस्सा है और उसे मारना चाहती है। Felicy उनसे बचने के लिए भाग रही है और वो Felicy के पीछे पीछे है। शो स्टार्ट होने में भी बहुत कम टाइम रह गया है। भागते भागते Felicy अब एक ऐसी जगह पे पहुंच जाती है कि अगर वो एक कदम भी पीछे मुड़ती तो नीचे गिरकर मर जाती और सामने तो उसे मारने के लिए पहले से ही वो होटल ओनर थी। तभी दिखाया जाता है हमें Victor को, जो अपना उड़ने वाला ग्लाइडर लेकर यहाँ अपनी दोस्त को बचा कर चला जाता है। होटल ओनर से फाइनली उसकी जान बच गई थी। Victor बिना वक्त जाया किए उसे अब उसके शो में पहुंचा देता है। Audit जल्दी से उसे तैयार करती है और आखिर उनका शो शुरू हो जाता है। यहाँ Felicy अब बड़ी Ballerina dancer के साथ एक बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देती है। उसका ख्वाब अब पूरा हो चुका था, जिसे दिखाते हुए ये कहानी यहाँ खत्म हो जाती है।